प्रारमिक परिक्षा 21 जोन को है और मुख्य परिक्षा 15 अक्टूबर को है पीछे कुछ बातें लिखी हुई हैं प्रारमिक परिक्षा में लबहग 5 महेने बागी हैं आज 21 जनोरी है पांच महीने बाद प्रारमभीक परिच्छा है आपकी 21 जुनको उसकी बाद आपको 3 महीना 20 दिन का समय मिल रहा है मुखे परिच्छा के लिए जो की वास्तिविक परिच्छा है 1500 उंकों की है और लिखित होती है और इसी के आधार पर आपका किसी भी पद के लिए चैन किया जाता है क्योंकि 1500 उंकों की इस लिखित परिच्छा को आप टिक मार के पास नहीं कर सकते इसी में आपको अपनी असली छमता का परदसन करना होता है यानि आज 21 जनौरी से लेकर मुख्य परिच्छा में कुल आपके पास कितना समय है आठ महीना बेज दिन लगबग लगबग अब ये आपके उपर है कि इस आठ महीने बेज दिन में आप अपनी योजना और कारेकरम की सहसाफ से बनाते है काफी समय है आठ महीना बेज दिन का समय कम नहीं होता है ये आपके उपर है कि अभी से आप अपनी सारी उर्जा प्रेलिम के लिए जोंक दीजिए पूरे पांच महीने और प्रेलिम यानि पांच महीने के बाद जब आप खाली होते हैं तो मुख्य परिच्छा के लिए तीन महीने बेज दिन बात तीन महीना बेज दिन का समय मिलता है और मुख्य परिच्छा में आप जाते भी हैं लेकिन ये बहुत ही मुश्किल है कि 3 महीने और 20 दिन की त्यारी करके आप मुख्य परिच्छा को इंज्वाय कर पाएं उसका आनन्द उठा पाएं मुख्य परिच्छा का अनन्दा तभी उठा पाएंगे जब अभी से आप मुख्य परिच्छा की त्यारी करेंगे जो की वास्तविक परिच्छा है मेरे ख्याल से आपको अपनी योजना मुख्य परिच्छा को पूरी तरह से दरकिनार करके पूरी तरह से इसे अंदेखा करके प्रारंभिक परिच्छा के लिए नहीं बननी चाहिए आपकी योजना ऐसे नहीं होनी चाहिए कि जो वास्तविक परिच्छा है आप उसे पूरी तरह से काट दीजिए अलग कर दीजिए और अगले पांच महिने आप किवल किवल प्रारंभिक परिच्छा के लिए पढ़िए ऐसी योजना आपकी नहीं होनी चाहिए किवल प्रिलिम परिच्छा पर फोकस करना मुख्य परिच्छा को पूरी तरह से अंदेखा करके किवल प्रिलिम परिच्छा पर फोकस करना वास्तों में ये आपकी मानसिक कमजोरी का प्रड़ाम होता है और दुर्दर्शिता का प्रड़ाम होता है हम सच्चाई को स्विकार नहीं कर रहे हैं हम चुनोती को स्विकार नहीं करना चाहते हैं जो कि यहां है हम चुनोती को पूरी तरह सेंदेखा कर रहे हैं और आपनी मानस कमजोरी के चलते हैं हम इस पर पूरा फोकस करेंगे और अगले पांच महीने अपना समय संसाधन प्रिलिम परिछा पर जोकेंगे इसका मतलब क्या होता है इसका दूसरे सब्दों में सीधा सा अर्थ है कि आप वास्तविक चुनोती जो के मुख्य परिछा है जो वास्तविक परिछा है आप उस वास्तविक चुनोती को स्विकार नहीं करना चाहते है योपी पीसेज की परिछा कोई एक साल नहीं होती है प्रतेक साल होती है, 2019 में होई थी, 2020 में होने जा रही है, 2021 में भी होगी, आज फिर से आपके सामने मौका है, 2020 में, तो यह कोई एक साल नहीं होती है, यह परिच्छा तो प्रतेक साल होती है, और प्रतेक वर्ष, चाहे SDM का पोस्ट हो, या फिर NAP तसिल्दार का पोस्ट हो, या फिर D.Y.S.P. का पोस्ट हो, इन सभी पदों पर प्रतेक वर्ष उन ही उम्मिद्वारों का चैन होता है, किनका जो सुरू से ही अपनी परिच्छा की रणिती मुख्य परिच्छा की लिहास से बनाते हैं, इन सभी पदो पर उन उमिदवारों को चैन होता है जो इसे हर्डल नहीं मानते हैं जो इसे कोई चुनोती नहीं मानते हैं वो इसे चुनोती मानते हैं जो इसे चुनोती मानते हैं बेशक वो कभी कभार पास कर जाते हैं प्रेलेम को लेकिन यहां वो खाली हाथ जाते हैं बीना किसी हथियार के पहुंचते हैं उनके पास नों को योजना होती है नो ठोसकारेकरम बस ऐसे ही जाके मुख्य परिच्छा देने की एक अपचारिकता पूरी कर ले जाते हैं और पुरतेक साल दर साल उनका यही उपकरम चलता रहता है तो जादा तर्चेन उनका होता है जो प्रारम सही अपने स्टेज़ी मुख्य परिच्छा के लिया से बनाता है लेकिन हमारे उत्तर प्रिदेस में ज़्यादा उम्मीदवार कैसे हैं? हमारे उत्तर प्रिदेस या अन इस्टेट पीसेस को देने वाले उम्मीदवारों में ज़्यादा संख्या उनकी है जो अपनी सारी उर्जा इसको अंदेखा करके अपनी सारी उर्जा प्रारंभिक परि न उनके पास कोई ठोस योजनार का रेक्रम होता है ना पेक्षित साहस होता है और नहीं पेक्षित उर्जा होती है वो बीना साहस और उर्जा के जैसे जैसे अपने तीन-चार महीने बिटाते हैं क्यों क्योंकि तीन से चार महीने में मुख्य परिच्छा की तैयरी नहीं हो सक आप 2018 में भी प्रेलिम पास किये थे, 2019 में भी किये थे 2020 मे भी करेंगे, और 2021 में हो चार लोगों में चर्चा हो जाएगी, कि उनके लड़के ने प्रेलिम परिच्छा पास कर ली, बहुत अच्छा लगता है सुनके, पहली बार, दूसरी बार, लेकिन तीसरी चोथी बार जब नहीं हो पाता है, मुख्य परिच्छा पास नहीं हो पाती है, तब सुझ में आता है कि मैंने पिछले तीन चार साल लगाता है, गलतिया कर दिया, वो नुभो प्राप्त करने के लिए हर उमिदवार चार पांच साल अपने सुरू में लगाता ह है, लेकिन कितनी अच्छी बात हो कि बीना तीन चार साल खपाये ही, आप सभी इस सचाई को जान लिजिए, कि जब तक असली परिच्छा में अपनी उर्जा नहीं जोकेंगे सुरू से, जैसे ही नोटिफिकेशन आता है प्रारंभीक परिच्छा का, आप प्रारंभीक परि हैं, यानी लिखित हो गये है, जियस के आपका optional subject अप एक हो गया है, पहले दो होता था, और जियस के प्राशन पत्र जहां पहले दो होते थे, और objective होते थे, अब 4 प्राशन पत्र कर दिये गए हैं, और 4 प्रा-पत्र subjective प्रकृति कर दिये गये हैं, इसका मतलब क्या निकला इसका मतलब यह निकलाओ कि जब तक मुख्य परिच्छा के लिए आपके पास कोई ठोस योजना और कारेक्रम नहीं होगा, ठोस तैयार ही नहीं होगी तब तक साल दर साल आप कितना भी प्रिलिमिक जाम पास कर लें आप लिखित परिच्छा को पास कर ही नहीं सकते बीना योजना और कारेक्रम के आप लिखित परिच्छा को इमानदारी से आप फेस ही नहीं कर सकते हो आप उसका अनंद नहीं ले सकते हो 2019 की UP PCS परिच्छा को हम लेते हैं 2019 की यूपी पीसेस परिच्छा में जो मेंस एक्जाम था वो पहला एक्जाम था उत्तर प्रिद्स में जिसमें GS के चारो पेपर सब्जेक्टिव थे यानि लिखने थे। जब 2019 में मुखे परिच्छा हो रही थी तो पाया गया कि बहुत से अभ्यर्थी जो प्रेलिम एक्जाम पास कर चुके थे लेकिन वो मुख्य परिच्छा देने नहीं गये क्यों? क्योंकि आदत वहीं बनी वही थी फैक्चुल पढ़ने की, सब्जेक अबजेक्टिव पढ़ने की क्यों प्रेलिम की हिसाफ से पढ़ने की लेकिन अब मुख्य परिच्छा में जीयस अबजेक्टिव नहीं रह गया था अब तो लिखित हो चुका था तो इसका पड़ा में विया हुआ कि तयारी के अभाव में बहुत सारे भेर्थियों ने प्रेलिम पास किया लेकिन 2019 में मुख्य परिच्छा दे नहीं नहीं गये संभवतों 2019 की मुख्य परिच्छा पहली ऐसी परिच्छा थी उत्रप्रुदिस में जिसमें सबसे ज़्यादा अनुपस्थित उमीद्वार पाये गये थे जरा सोची अगर इन उमीद्वारों ने जिन्हों ने प्रेलिम पास किया था और मुख्य परिच्छा दे नहीं गये अगर इन उमीद्वारों ने अपना साल भर प्रेलिम पर फोकस करने के साथ साथ मुख्य परिच्छा को अपना मुख्य लक्ष बनाया होता तो क्या होता तो इन्हें कम से कम भले ही मुख्य परिच्छा पास नहीं कर पाते हैं मुख्य परिच्छा को पास न कर पाना उतनी बड़िया सफलता नहीं है जितनी बड़िया सफलता कि मुख्य परिच्छा को इमानदारी से लिख न पाना है अगर आप मुख्य परिच्छा को इमानदारी से लिख रहे हैं इसका मतलब आप सही ट्रेक पर हैं अगर इस साल नही नहीं लेंगे तो पास कैसे होगा छोड़ देना तो इस बात का पक्का प्रमार है कि न क्यों इस बार आप फेल होंगे बलकि आगली बार भी फेल होंगे तो जड़ा सोचिए कि 2019 की मुख्य परिच्छा में जिन मुईद्वारों ने परिच्छा पवन छोड़ा था अगर उन् में नहीं तो 2020 में काम दिया होता लेकिन इसका मतलब क्या निकला इसका मतलब ये निकला कि प्रिलीम के फेर में पढ़कर उन्होंने अपना एक साल का समय और संसाधन बरबाद किया हमारे उत्तर प्रिदेश में बड़ी तादात में ऐसे भरती आज हैं जो प्रतेक साल यही उपकरम दोराते हैं मुख्य परिच्छा से डरते हैं या महनत नहीं करना चाहते उसे अंदेखा करते हैं उनका प्रश्ण एक ही है कि जब तो प्रिलीम नहीं पास करूँगा तो मुख्य परिच्छा की तैरी से मुझे क्या फायदा आप किसे से भी बात करिए हो सकता है नहीं दिया गया है पांच महीने का ये जो सॉरी ये पांच महीने का जो समय दिया गया है ये प्रिलीम की तैरी के लिए आयोग नहीं दिया है ये समय आपको आयोग ने मुख्य यानि वास्तरिक परिच्छा की तैरी के लिए दिया है इस बात को जब तक आप नहीं और एक ही सवाल करेंगे कि जब तक prelim नहीं पास होगा तो मुख्य परिच्छा की त्यारी करना तो बेकुफ ही है नहीं यह गलत सोच है इससे जल्दी उबरना पड़ेगा आपको अभी से मुख्य परिच्छा की त्यारी करनी होगी 2020 की UP pieces परिच्छा एक बार ठीक उसी तरह से आपके सामने है जिस तरह से 2018 में थी 2020 में है 2019 में थी फिर से 2020 में यह परिच्छा आपके सामने है कुझ 15 box प्रारभी स्वरी 11 कह परिच्छ आज से पांच महीने बाद और आज से 8 बहीने 20 दिन बाद आपके संने मुख्य परिच्छ है अब आप सूची कि आप क्या चाहते हैं वास्तों में आपकी चाहत क्या है यह है या यह है आप सुची कि आपके लिए क्या बहतर रहेगा सही मैने में आपके पास दो विकल्प है पहला विकल्प को सा है पहला विकल्प यह है कि आप अभी से प्रारंभिक परिच्छा के साथ साथ मुख्य परिच्छ ना मानकर इसको गंभीर मानिए इसको सीरियस मानिए इसको लेकर सीरियस हो जाएए और आज से ही मुख्य परिच्छा की त्यारी में लग जाएए देली दो से तीन घंटा थोड़ा थोड़ा जियस पढ़ते रहिए आप मुख्य परिच्छा की त्यारी करेंगे तो प्रारंभ इसलि़े में क्या होगा एक तो पहला भी कल्प में बताया कि इकiddrist अज़ेंको प्रीलीम हैं तो आप प्रीलीम और मेल्स की तयारी कब तक करेंगे साथ साथ एक जून तक की तैयारी साथ-साथ करिए अभी से बिलकुल अपने उपर विश्वास रखते वे भरोसा रखते वे कि मैं प्रिलिम फेल नहीं होगा ये डर भह से मंस निकालीब है तो एक जून तक का प्रिकम मेंस की तैयारी करिए साथ-साथ उसके बाद एक जुन से 21 जुन तक का समय आप पूरी तरह से प्रेलिम पर देजिए देखे कि कमिया कहा रहा गई है घटना करम घटना करम एक साल के जिससे समसामेरिक अध्यन हो गया current affairs हो गया उत्तर प्रतिस विसेस हो गया उत्तर प्रतिस विसेस से प्रशन बहुत जादा नहीं पुछे जा रहा है जल्संख्या परियावरन नगरी करण हो गया किर्शी प्रतियोगी की में कुछ हिस्सों से प्रशन आते हैं आप लास्ट के जो 21 दिन है वो सिर्फ प्रेलिम पर देजिए लेकिन आज से लेकर एक जुन तक अपना समय प्रीक की साथ साथ मुख्य परिच्छा पर देजिए अपना ऑप्शनल त्यार करिए और जीएस के चारों प्रशन पत्रों के लिए कुछ लो कुछ पढ़ाई करते रहेए अपना एक छोटा छोटा नोट्स भी बनाईए जैसे ही आप 21 जुन की प्रेलिम परिच्छा देंगे उसके बाद 22, 23, 24 जून तीन से चार दिन आप जितना आराम करना चाहें ततकाल बाद आप तीन महीना 20 दिन बाद आयोजी थनवाली मुख्य परिच्छा के लिए लग जाईए यहाँ पर आपके पास हांसला रहेगा हांसला किस बात का? कि हमने काफी कुछ अध्यन इस पांच महीने में किया था मैं बिलकुल खाली हाथ नहीं हूँ मैंने पांच महीने मुख्य परिच्छा की त्यारी का अच्छा नुभा लिया अच्छा परिश्रम किया था इस विस्वास से लैस रहेंगे तो ये तीन महीना 20 दिन आपका जो महीना था वो निखर कराएगा आप बिलकुल कच्चे नहीं रहेंगे आप एक अनुभवी अभेर्थी की तरह इस तीन महीना 20 दिन को इस्तमाल करेंगे ज़्यादा तरह चीज़ें आपकी दोहराओं में जाएंगी इसमें आप आत्मी स्वास से लैस रहेंगे कि इस तीन महीना 20 दिन में एक योगी की तरह तपस्या करते ही मैं अगर बिता दूँगा तो मुख्य परिच्छा देने का असली आनंद उठा पाऊंगा और ऐसे स्थिति में इन पदोपर में काभीज हो सकता हूँ अब दूसरा विकल्प क्या है कि है आपके सामने कि देखिए हमने प्रेलिम पास कर लिया तो इसको पूरी तरह से अंदेखा करके हम प्रारंबिक परिच्छा पर अपना पूरी उर्जा जो कि पूरा जोर लगाई कि प्रारंबिक परिच्छा को हरहाल में पास कर देना है ऐसे सिति में क्या होगा बहुत हद तक संभव है कि आप प्रारंबिक परिच्छा पास कर जाएंगे लेकिन उसके बाद क्या होगा तीन महीना बीज दिन का समय आप कैसे बिताएंगे क्योंकि यहां पे आपने मुख्य परिच्छा के लिए पढ़ा नहीं इन पांच महीनों मे इन तीन महीने बीज दिन में आप दोसरों से पूस्ते फिरेंगे कि कौन सा नोट्स खरीदें कौन से किताबे पढ़ें कौन सा कोचिंग जोईन करें यही पूस्ते पूस्ते निराशा पूरक तीन महीने बीज दिन बिताएंगे और या तो होंसला तूट गया तो छाल में प्रतेक पेपर में तीन घंटा बैट कर सोचेंगे कि यह मैंने अपने साथ क्या कर दिया और फिर 2021 में हम यही करेंगे है ना लेकिन दूसर पहला विकल्प जो वैंने बताया यानि वास्तरिक रूप से मुख्य परिच्छा लिखने का लुथ उठाएंगे आनंद लेंगे और एक बार अगर आप मुख्य परिच्छा लिखने का आनंद ले लिया और आपको विश्वास हो गया कि जो प्रश्ण पूछे गए थे मैंने उसे लिखा था और आपनी बुद तक संबव है कि आप इसी बार ही निकाल लें लेकिन ये तभी समभव है जब आज से ही आप मुख्य-परिच्छा की त्यारी करिए अपना के विश्य बनाए बना हुआ है तो उसको उसकी त्यारी जो शोर से स्टार्ट कर दीजिए और मुख्य-परिच्छा की जो चारो वास्तुई करुप में आप G.S. प्रश्ण पत्र की तैयारी किये हैं, मुख्य परिच्छा के लिए। अगर G.S. प्रश्ण पत्र की आप तैयारी किये हैं, तो निबंद को रटना भी नहीं पड़ता है। आप इतने लिखते लिखते इतने अनुभवी हो जाएंगे कि निबंद कोई हरडल नहीं होता है और निबंद अच्छा वही मना जाता है जो रट के नहीं लिखा जाए इस बात को मैंने बहुत सिद्धत से मसूश किया कि जितने भी लोग रट के निबंद लिख के जाते हैं वो बहुत बढ़ियां सद्धों में लिख तो देते हैं लेकिन जो कॉपी चेक करने वाला है वो पकड़ लेता है ये तो रटावा लग रहा है वो आपका नहीं लगेगा क्योंकि आपका अपना जो लिखा हुआ सरल भासा में होता है सरल सोच के साथ उसी निबंद में पड़त के लिए दिल्ली से लिकर जैपूरता के अच्छे अध्यापकों की टीम गठित की है एक वाट्स अप नंबर भी मैंने दिया था जिसमें यूपी पीसेस एंट्री लिखकर भेजेंगे तो हमारा एक प्रीकमेंस बैच जो 24 जनौरी से चलाया जाने वाला है उसमें आप एड्मेसिन के प्रक्रिया जान सकते हैं फिस भी मामूली रखेगे यह प्रीकमेंस दोनों परिच्छाओं की लिहास से तो आप अगर यूपी पीसेस एंट्री ये नंबर कौन सा है वाट्स अप नंबर मैंने इतना बताया तो आपको बस इतना बता दूं कि आप चाहे तो हमारे प्रीकमेंस बैच में जो की 24 जनौरी से सुरू हो रहा है कब से सुरू हो रहा है 24 जनौरी से अभी से प्रेलिम के साथ साथ हमारे प्रीकमेंस बे ना केवल प्रेलिम की तियारी कराये जाएगी बलकि मेंस की तियारी कराये जाएगी दोनों परिच्छाओं की एक स इस पर आप UPPCS Entry, UPPCS Entry लिकर भेजेंगे, इस WhatsApp नंबर पर आप UPPCS Entry लिकर भेजेंगे, तो आपको admission process बताया जाएगा, और 24 को हमारा batch program हो रहा है, लेकिन किसी करण से अगर आप 24 तक भी admission नहीं ले पाए, तो हमारी counselor से बाचित करके आप 24 के बाद भी admission ले सकते हैं, ऐसा से मैं admission नहीं ले पाया, मा लेते हैं 26 से ले पाया, तो क्या 24-25 की classes नहीं देख पाऊंगा, ऐसा नहीं है, प्रतिक class प्रतिक वीडियो आप पांच बार कभी भी दे सकते हैं, भले ही आप 24 को नहीं देखे, 25 को नहीं देखे, 26 को नहीं देखे, आप 28 को भी join करेंगे, तो 24 January से जो भी वीडियो प्री और मेंस के लिए बने हुए, जो नोट्स गये हैं, वो आपको लेबल हो जाएंगे, प्रतिक वीडियो से इसमें अधिकतम 5 बार देखे जा सकते हैं, जिसके अंदर आत्मिस्वास होता है, वो एक ही बार में देख लेता है, और नहीं है, तो 10 बा बहुत हैं, बहुत ज़्यादा सुविधा भी कमजोरी उत्पन करती है, अब 5 बार लिमिट को चुनोती मानिए और अपनी तियारी भी से सुरू कर देजिए, शोब कमने